जयपुर में इन दिनों भूमाफियाओं का आतंक सर चढ़कर बोलने लगा है। भूमाफिया गरीबों के आशियाने उजाड़ने में कतई नहीं हिचकिचाते। ऐसे में गुरुवार की सुबह जगतपुरा की राधा विहार कॉलोनी के सैकड़ों लोग भूमाफियाओं से परेशान होकर प्रदेश के यूडीएच मंत्री jhabarsinghkharra के जयपुर आवास पर पहुंच गए। पीड़ित लोगों ने मंत्री खर्रा के सामने अपने अपने आशियानों के सभी मूल कागजात दिखाए। मंत्री jhabar SINGH ने पीड़ितों की समस्या को समझते हुए तुरंत फोन पर जेडीए डीसी को मामले में निष्पक्ष कार्रवाई करने के निर्देश दिए। इसी मामले को लेकर पीड़ित लोगों से बातचीत की हमारे संवाददाता संदीप अग्रवाल ने।
प्रदेश में भजनलाल सरकार, भजनलाल सरकार काबिज है और लगातार जो मॉनिटरिंग की जा रही है वो भजनलाल शर्मा जो सीएम है वो कर रहे हैं और लगातार भूमाफियाओं पर शिकंजा कसने के लिए लगातार वो निर्देश देते रहे हैं, सख्ती भी की जा रही है। लेकिन हाल फिलहाल ये जो जनता देख रहे हैं मेरे पीछे, ये वो जनता है जो भूमाफियाओं द्वारा पीड़ित है। जगतपुरा से ये पहुंचे हैं, यूडीएच मंत्री जो jhabarsinghkharra है वहाँ पे अपनी गुहार लगाने आए हैं कि क्या उनकी जो ज़मीनें हैं उनको भूमाफिया जबरन अवैध रूप से और नियमों के विरुद्ध अपने पक्ष में करते नजर आ रहे हैं। मैं कुछ जो यहाँ पे आए हैं जो जनता है उनसे बात करने की कोशिश करूंगा और जानना चाहूंगा कि क्या, क्या पूरा मामला है। सर सबसे पहले आपके पास आना चाहूँगा, क्या नाम आपका?
ललित कुमार शर्मा।
ललित जी, क्या पूरा मामला है, क्यों इकट्ठे हुए हो आप यहाँ पे?
ये राधा विहार कॉलोनी है एक जोन चौदह के अंदर जगतपुरा में, जिसमें क्या है कि कोई खसरा है तिरासी, चौरासी, पिचासी और छियासी, उस पर जेडीए पैरेलल कार्रवाई करते हुए दो एक फाइल विकास समिति के पास के जरिए जेडीए में पहले से पेंडिंग है, उसके बावजूद उन्होंने एक दूसरा आदमी प्रेम देवी है कोई, उसकी फाइल को सबमिट कर करके उसके ऊपर कार्रवाई को आगे बढ़ाते हुए उसकी कार्रवाई को रोक लिया गया है। जो उसकी शिकायत हमने मंत्री जी से की है, मंत्री जी ने बढ़िया तरीके से हमारे को रिस्पॉन्स देते हुए सुना है। और
हमको हमने 99 में प्लाट लिए थे और अब दोबारा वो कॉलोनी, उम, जेडीए से कार्रवाई करके दोबारा बेचने के
99 में किससे लिए थे आपने प्लाट?
99 में राधा विहार भैरव गृह निर्माण सहकारी समिति से लिए थे।
एक्चुअल में क्या है, ये ये ए, जो कॉलोनी है 98 में जो है, इसने जो काश्तकार है इसने सोसाइटी को सम-, बेच दी थी और स-, सोसाइटी ने पट्टे काट के दे दिए कॉलोनी के राधे विहार नाम से। उसके बाद में तदुपरांत जो है इसने प्रेम देवी जो एक इसमें है उसके नाम काश्तकार ने दोबारा से इसके नाम से रजिस्ट्री करा दी ये सो प्लॉट कटने के बाद में, और प्रेम देवी ने जो है उसका समर्पणनामा भी जो है सोसाइटी के फेवर में कर दिया। और उसके बाद में जो है अब जेडीए में प्रेम देवी ने गलत तरीके से जो है दोबारा इसके नियमन के लिए खुद के नाम जो है नाइन्टी ए करवा ली और दोबारा से कोई कॉलोनी काट रही है वो प्रेम सरोवर के नाम से।
सरोवर के नाम से पहले राधा विहार के नाम से काट चुके थे, ये 98 में काटी थी, हमने 99 में, उम, हमारे पास कागज है, हमने, उम, प्लॉट ले लिया था। अब दोबारा से कार्रवाई करके और दोबारा बेच रही है प्रेम सरोवर के नाम से।
ये जो है
चार सौ, चार सौ बीस का काम कर रहे हैं।
इसकी जो है विकास समिति ने जेडीए में इस कॉलोनी को 2017 में ही सबमिट कर दिया था नियमन के लिए, और उसका पीटी सर्वे भी जेडीए द्वारा कराया जा चुका है और वहाँ लोग रह रहे हैं और उनका बिजली पानी का वो कनेक्शन है उनके पास में। और उसके बाद में भी जो है अभी 2023 के अंदर जो है इसका 90 एकड़ वाली प्रेम देवी ने, आप सबसे बड़ा देखो आप ये कैसी जालसाजी करी है कि 2017 में जेडीए में सबमिट कर दी सोसाइटी ने, राधा विहार विकास समिति ने, ये और अब जो है 2023 में उसकी 90 एकड़ वाली प्रेम देवी ने। तो ये सरासर भूमाफिया इसमें मिले हुए हैं और मिली भगत करके ये
क्या लगता है जेडीए पे भी जो अधिकारी हैं जेडीए के वो भी भूमाफिया से मिले होंगे?
नहीं, निश्चित रूप से इसमें हम ये नहीं कहते मिले हुए हैं, परंतु संभावना हो सकती है क्योंकि पैरेलल दो हज़ार इसमें सत्रह से जो है हम नियमन के लिए विकास समिति का प्रयास कर रही है और दो हज़ार आप तेईस के अंदर उसका जो है नाइन्टी ए करवा देती है, तो इसमें निश्चित रूप से कुछ मिली भगत तो है ही। जबकि पीटी सर्वे जो जेडीए का आया हुआ है, उस पीटी सर्वे के अंदर भी जो है वहाँ पर निवास बताए गए हैं और बिजली के बिल हैं लोगों के पास में, तो इसमें निश्चित रूप से संदेह के घेरे में आ रहे हैं कि ये इसने किस हिसाब से करवा लिया ये आदेश। पटवारी ने जो रिपोर्ट दी उसमें वहाँ पे बताया कि कोई वहाँ पे मकान नहीं बने हुए हैं, जबकि जेडीए का पीटी सर्वे ये बता रहा है कि जो यहाँ पर मकान बने हुए हैं, हमारे पास में बिजली के बिल हैं उनके, उसके बाद में भी इस तरह की कार्रवाई कर रहे हैं।
आपने लोकल जो विभाग है संबंधित उसमें शिकायत की?
बिल्कुल, हमने जो है जेडीसी को, डीसी को और जेडीए सचिव को हमने तीनों जगह प्रतिवेदन दे दिया है। अब माननीय जो हमारे यूडीएच मिनिस्टर साहब हैं jhabarsinghkharra साहब, इन्होंने हमारे को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया है और उन्होंने हमारे को विश्वास दिलाया कि आप लोगों के साथ अन्याय नहीं होने देंगे और जो अन्याय करेगा वो, वो जेल जाएगा, उसको हम बख्शेंगे नहीं। हमारे को पूरा आश्वासन दिया है मंत्री जी ने, हमारे को पूरा आश्वासन दिया है कि आप लोगों के साथ अन्याय किसी भी रूप में नहीं होने देंगे और जो अगर करेगा तो वो जेल जाएगा।
कितने लोग ऐसे हैं जो भूमाफियाओं को काम कर रहे हैं? क्योंकि लगातार ये शिकायतें आती रहती हैं कि भूमाफिया ने जबरन कब्जा कर लिया, कुछ अधिकारी जो हैं वो मिलीभगत करते हैं नजर आते हैं, बाद में पता लगता है फिर वो कार्रवाई होती है, लेकिन एक बार तो घर उजड़ ही जाता है। कितने लगते हैं कि कितने ऐसे भूमाफिया हैं आपकी जो कॉलोनी को हड़पना चाहते हैं?
इसमें मुख्य रूप से जो एक लिप्त हुआ हुआ है, इसमें जो का, काम करवा रहा है प्रेम देवी जी के साथ में मिलकर, जिन्होंने डॉक्यूमेंट के लिए आवेदन किया, मुरारी लाल शर्मा नाम से एक जो है, उसी ने वो जो ये काम लिए निकलवाए, और वो कौन, वो, वो जो डॉक्यूमेंट निकलवाए हमने उसी में उसी को इन्वॉल्व पाया गया, क्योंकि प्रेम देवी तो कहीं आती जाती नहीं है, वो उसको लेके संपर्क में लेके कार्रवाई कर रहा है। हमें, हमें ये संदेह है इस चीज़ का।
मुरारीलाल शर्मा कांग्रेस में भी कुछ पद रखते हैं,
मेरे को इसकी जानकारी नहीं, पर बता रहे हैं कि वो कांग्रेस में है, कांग्रेस में कोई पदाधिकारी हूँ
तो आगे क्या रणनीति रहने वाली है? क्योंकि अब आपने मंत्री जी को दे दिया, आप अगर बाद, बाद में भी बावजूद इसके भी नहीं एक्शन होता तो क्या करेंगे आप?
नहीं। मंत्री जी पे हमारे को पूरा भरोसा है, इन्होंने हमारे को पूरा आश्वासन दिया है और उसके बाद में हमारे से जो जानकारी इन्होंने मांगी है वो दो दिन में हम इनको जानकारी और उपलब्ध करवा देंगे। उसके बाद में हमारे को पूरा विश्वास है हमारे मंत्री जी पे कि ये जो है इस कार्य में हमारे को न्याय दिलाएंगे और जो भूमाफियाओं ने जो गलत काम किया है, हम ये चाहेंगे कि उनको भी सजा दी जाए, क्योंकि इस कॉलोनी को पहले भी इसी तरह से जो है रिवाइज करके एक बार कर चुके हैं और ये दूस-, दूसरी बार है अब की बार। तो हमारे को पूरा विश्वास है कि इसमें मंत्री जो है हमारा सहयोग का आश्वासन दिया है और हमारे को पूरी उम्मीद है कि हमारे साथ न्याय होगा।
मंत्री जी न्याय करेंगे, पूरा पूरा आश्वासन दिया है एक सौ एक परसेंट कि आपके साथ अन्याय नहीं होने देंगे। अगर किसी ने गलत कर रहा है कोई तो वो जेल जाएगा, आप निश्चिंत रहिए।
कितने परिवार ऐसे हैं जो उजड़ने की कगार पे हैं?
इसमें कम से कम डेढ़ सौ प्लॉट धारक ऐसे हैं जो वहाँ निवास कर रहे हैं, उसमें से कम से कम पचास साठ घर ऐसे हैं जो उजड़ने की कगार पे सारे गरीब है। दो सत्तानवे में कॉलोनी कटी है, जब से वहाँ से पट्टा लेकर के निवास कर रहे हैं। भूमाफिया हैं जो डायरेक्ट सामने नहीं आते, पीछे से बैकफुट में रह के कार्य कर रहे हैं। जेडीए का पीटी सर्वे हुआ है जून 2023 में, उसमें सारा स्पष्ट दिखा रखा है कि यहाँ यहाँ प्लॉट धारक रह रहे हैं, उसमें बिजली के बिल है सबके पास में। फिर भी अभी उस, प्रेम देवी नाम से एक महिला है, उसके साथ मिलकर के लोगों ने उसको उस ज़मीन को खाली दिखा करके नाइन्टी भी एकड़ वाली और उसमें एक प्रेम सरोवर के नाम से नई कॉलोनी काटने जा रहे हैं। अगर ऐसा हुआ तो कम से कम डेढ़ सौ से दो सौ लोग ऐसे हैं जो प्रभावित होंगे, उनके परिवार पूरी तरह उजड़ के रोड पे आ जाएंगे। अगर ऐसा हुआ तो बहुत बुरा होगा। मंत्री जी से हम आज मिले, बहुत अच्छा रेस्पॉन्स मिला और आशा है हमको न्याय मिलेगा, और जब तक न्याय नहीं मिलेगा तब तक हम बैठेंगे नहीं चुप।
इसके लिए संघर्ष करते रहेंगे। देखिए, कोई जयपुर शहर के अंदर कोई भी प्लॉट लेता है तो वो अपने जीवन भर की पूंजी उसके अंदर लगा देता है। जयपुर शहर में प्लाट लेना अपने आप में बहुत बड़ी चुनौती है। थोड़े थोड़ा पाई पाई इकट्ठा करके जो है वो उस प्लॉट को खरीदता है। अगर उसका आशियाना उजड़ जाएगा तो इसका मतलब उसका सब कुछ लुट गया है।
यहाँ पे जितने भी खड़े हैं कोई भी पैसे वाले नहीं है। प्याज रोटी खा के, मिर्ची की चटनी खा खा के उन्होंने जमीन का टुकड़ा लिया। अगर पैसे ही वाले होते तो वो इसी स्कीम में खरीदते, वैशाली नगर खरीदते, वहाँ नहीं जाते हम लोग। वहाँ तभी जाते हैं जब कहीं भी कोई ठिकाना नहीं होता है, तो अपना कहीं ना कहीं सिर देने के लिए छत चाहिए उसे।
आम आदमी का सपना होता है कि वो अपनी जीवन भर की पूंजी से एक प्लॉट खरीदे, उसके सपने सजो सजो के वो अपने कॉन्फिडेंस को बिल्ड कर करके, मेहनत कर करके एक एक पाई पाई जोड़ता है। और यदि इस तरीके से भूमाफियाएँ कब्जा करने लगेंगे तो आम आदमी अपनी जो उम्मीदें हैं जीने की वो छोड़ देंगे और उसके हिसाब से वो कई लोग आत्महत्या करने पर मजबूर हो जाएंगे।
तो देखिए, ये जनता है, पब्लिक है जो जगतपुरा से अपने आशियानों को बचाने की गुहार लगाने यहाँ पे मंत्री, यूडीएच मंत्री jhabar singhkharra के यहाँ पे पहुंची हैं। अब इनका कहना ये है कि जब डेढ़ सौ से दो सौ परिवार होगा वो प्रभावित होंगे, अगर प्रशासन जो कार्रवाई नहीं करता है तो अब ये आत्महत्या करने को मजबूर होंगे। अब ऐसे में देखने वाली बात ये होगी कि यूडीएच मंत्री के द्वारा क्या एक्शन लिया जाता है, राजस्थान की सरकार जो बीजेपी सरकार है डबल इंजन की, वो इनको, इनको कहाँ तक न्याय दे पाती है। सहयोग कैमरा पर्सन रमाकांत व्यास के साथ संदीप अग्रवाल, The Nagari Media, Jaipur.